तो स्वागत है आपका मेरे नए channel Karan sir pharma classes, जहां पर आपको मिलेगी फार्मा सेक्टर से रिलेटेड हर जॉब की जानकारी समय पे, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो या गवर्नमेंट सेक्टर हो, हर जॉब से रिलेटेड मैं आपको अपडेट रखूंगा, जिससे कि आपको समय समय पे जॉब की जानकारी मिलती रहे और कोई भी न्यूज आपसे नहीं छूटे। तो ज्यादा समय नहीं गवाते हैं और बात करते हैं हमारी पहली न्यूज के बारे में या पहली जॉब के बारे में।
हेलो और वेलकम स्टूडेंट, स्वागत है आपका Karan Sir Pharma Classes में। और आज हम जिस पहली जॉब की बात करेंगे वो निकली है सन फार्मा में। बी फार्मा, डी फार्मा के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और प्रोडक्शन और पैकेजिंग डिपार्टमेंट में ये जॉब निकली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले निकली है जो जॉब है वो है स्टेराइल और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में बेसिकली एग्जीक्यूटिव और सीनियर एग्जीक्यूटिव की एजुकेशन मांगा गया है। बी फार्म एक्सपीरियंस पाँच से नौ साल और एक्सपीरियंस इंजेक्टेबल्स। बेसिकली ये जो जॉब निकली है पेरेंटल्स के अंदर निकली है, पैकेजिंग का भी एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। नेक्स्ट हम जो पोस्ट है वो है सीनियर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की प्रोडक्शन और पैकेजिंग में। एजुकेशन बी फार्मा दो से पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। जनरल इंजेक्टेबल्स और इंजेक्शन में ही है ये भी प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में। नेक्स्ट है sterile non OSD technician, D pharma, diploma in engineering और आईटीआई के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दो से आठ साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और वैलिडेशन, जनरल इंजेक्टेबल्स, साइटो पेरेंटल्स और पैकेजिंग का एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट है ओएसडी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर प्रोडक्शन और पैकेजिंग, बी फार्मा दो से सात साल का एक्सपीरियंस, ग्रेनुलेशन, कंप्रेशन, कोटिंग का एक्सपीरियंस मांगा गया है, आपको नॉलेज होना चाहिए उसका। नेक्स्ट है OSD technician production packaging, D pharma, diploma in engineering, ITI के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दो से आठ साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। ग्रेनुलेशन, कंप्रेशन, कोटिंग का नॉलेज आपके पास होना चाहिए। जॉब लोकेशन होगी आपकी गुजरात में। सन फार्मा हलूल काफ़ी बड़ा प्लांट है ये और इसका मदर प्लांट है सन फार्मा का। तो हलूल जो कि गुजरात में है, बड़ौदा के पास में। इंटरेस्टेड जो भी कैंडिडेट हैं उन लोगों को इन दो मेल आईडी पे अपने रिज्यूम जो है वो सेंड कर देने हैं। पहला मेल आईडी है H R C at the rate Sun Pharma dot com और नेक्स्ट है Swapnapesh dot Lodhiya at the rate Sun Pharma dot com. इन दो मेल आईडी पे आपको आपके रिज्यूमे जो है वो सेंड कर देने हैं और बाद में फिर फर्दर इन रिज्यूमों को वो फिर शॉर्टलिस्ट करेंगे, देन फिर आपको कॉल के थ्रू बताएंगे कि आपका जो इंटरव्यू होगा वो किस डेट को होगा। तो जो भी कैंडिडेट जिनके पास भी डिजायर्ड क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस है वो इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो नेक्स्ट जॉब निकली है वो निकली है you Medica laboratories private limited के लिए, एम फार्मा के लिए जॉब निकली है और फॉर्मुलेशन में और डेवलपमेंट में है। चलते हैं हम आगे। डिपार्टमेंट है formulation and development. First M pharmaceutics के लिए जॉब है। एक्सपीरियंस मांगा गया है तीन से पाँच साल का रिसर्च एसोसिएट का, और सीनियर रिसर्च एसोसिएट के लिए जो जॉब निकली है उसमें छः से नौ साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। और रिसर्च साइंटिस्ट के लिए जो जॉब है उसमें दस से बारह साल असिस्टेंट मैनेजर के लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है। मतलब तीनों जॉब्स हैं और एक्सपीरियंस सभी का इन्होंने बता दिया है।
रिक्वायर्ड स्किल मांगी गई है, यहाँ पर आप स्किल देख सकते हैं। लिटरेचर सर्च आपको आना चाहिए। बेसिकली ये पूरा रिसर्च से रिलेटेड एक्सपीरियंस मांगा गया है, पूरा रिसर्च बेस्ड होगा ये पूरा। आप वीडियो को आप वीडियो को पुश करके सब कुछ इजी वे में पढ़ सकते हैं। इंटरव्यू कब है? इंटरव्यू है तेईस तारीख को, शनिवार को। टाइमिंग होगी सुबह दस बजे से दोपहर की दो बजे तक। एड्रेस मैं आपको बता देता हूँ, मुंबई में इंटरव्यू होने वाला है। Zero slash twenty five upon में four, T T C industrial area opposite Bulmer and Levry drum factory, Turbhe, new Mumbai four double zero seven zero six. जो कॉन्टैक्ट पर्सन होंगे वो होंगे mister Pramod Rangdale, H R and admin है। इनका लैंडलाइन नंबर भी यहाँ पर दिया हुआ है। और ये इंपॉर्टेंट नोट है कि जो अगर आप इस इंटरव्यू के लिए जाना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या लेके जाना पड़ेगा। आपके सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए, फोटोग्राफ्स, सारे सर्टिफिकेट्स लेके, और साथ ही साथ आपका पूरा रिज्यूम जो कि अपडेटेड होना चाहिए, ये सभी लेके आपको यहाँ पर पहुँचना है। तो जो भी कैंडिडेट एम फार्मा फार्मास्यूटिक्स से हो और जिनका रिसर्च में एक्सपीरियंस और डिजायर्ड जो इन्होंने मांगा है, तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। सीधा वॉक इन इंटरव्यू है और मैंने आपको जॉब लोकेशन बता दी है, तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो इस जॉब के लिए जा सकते हैं। जो नेक्स्ट जॉब निकली है वो इंडिया की काफ़ी जानी मानी कंपनी टोरेंट फार्मा में निकली है। एम फार्मा एम एस सी के वैकेंसीज हैं। एनालिटिकल डेवलपमेंट, फॉर्मुलेशन डेवलपमेंट में वैकेंसी निकली है। देखिए, पहला जो है वो एनालिटिकल डेवलपमेंट में एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है। आठ साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। क्वालिफिकेशन एम फार्मा और M S C, experience H P L C, G C M S और सारे सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट्स का इन्होंने नॉलेज मांगा है। स्किल मांगी है, बेसिकली आपको आना चाहिए चलाना। नेक्स्ट है फॉर्मुलेशन डेवलपमेंट में भी एग्जीक्यूटिव, आठ साल का एक्सपीरियंस, एम फार्मा, स्किल देख सकते हैं आप। इंटरव्यू जो होगा वो तेईस तारीख को होगा, ये भी वेन्यू होगा Torrent pharmaceutical limited, Gandhinagar. Time होगा सुबह नौ बजे से लेकर शाम को चार बजे तक। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट शर्त इन्होंने रखी है कि जो भी कैंडिडेट इस इंटरव्यू के लिए जाएंगे उनको पिछले छः महीने तक इस जॉब के लिए अप्लाई नहीं किया हो। मतलब जिन लोगों ने पिछले छः महीने में टोरेंट में अगर अप्लाई किया हो तो वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। फ्रेशर्स को इन्होंने बिल्कुल भी मना कर दिया है कि फ्रेशर्स इस जॉब के लिए अप्लाई ना करें। तो वेन्यू है, डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू है, सीधे जाके आप इंटरव्यू दे सकते हैं। तो जिन भी कैंडिडेट्स के पास ये डिजायर्ड एक्सपीरियंस हो वो इस इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं और इसमें बैठ सकते हैं। गांधीनगर में इंटरव्यू है, Torrent pharmaceutical limited. Next job जो निकली है वो इंडिया इंडो सिफ्ट लिमिटेड में निकली है। मोहाली आपकी जॉब लोकेशन होगी, मोहाली पंजाब, जो कि चंडीगढ़ के पास में है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, quality control department officer, senior executive, executive की जॉब निकली है। हैंडलिंग आपको H P L C, A S, potentiometer की स्किल होनी चाहिए। Qualification B pharma, M pharma, M S C. Experience मांगा गया है तीन से छः साल का।
क्लिनिकल ऑफिसर तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस, क्लिनिकल है तो समझ जाइए एम फार्मा फार्माकोलॉजी मांगा गया है और क्लिनिकल रिसर्च में आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए, मेडिकल राइटर का, साइंटिफिक राइटर का, review of protocol and clinical study reports का। नेक्स्ट है फॉर्मुलेशन डेवलपमेंट ऑफिसर और सीनियर ऑफिसर की पोस्ट है। प्रोफाइल आप यहाँ पर देख सकते हैं, एम फार्मा मांगा गया है, तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। जॉब लोकेशन होगी मोहाली और केवल उन्हीं कैंडिडेट को यहाँ पर अलाउ किया जाएगा जिनके पास ये डिजायर्ड क्वालिफिकेशन है। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन, स्किल और एक्सपीरियंस है तभी इस जॉब के लिए इंटरव्यू के लिए जाएं, नहीं तो ना जाएं। ये इनमें इन्होंने पहले ही ये सारी चीज़ें क्लियर कर दी है। तो काफ़ी अच्छी जॉब है। जो भी कैंडिडेट मोहाली या मोहाली के आसपास है और जिन जो एम फार्मा है और जो ये इस जॉब में जाना चाहते हैं जिनके पास डिजायर्ड क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर जाके इंटरव्यू दे सकते हैं। नेक्स्ट जॉब निकली है वो भी इंडिया की काफ़ी अच्छी जानी मानी इंडस्ट्री में निकली है। कंपनी का नाम है जीएसके, एम फार्मा और एमएससी के लिए वैकेंसी है रेगुलेटरी अफेयर डिपार्टमेंट में। तो चलते हैं हम, जॉब डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, रेगुलेटरी अफेयर से रिलेटेड है पूरा जॉब डिस्क्रिप्शन, की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी इन्होंने बता दी है। वीडियो को पुश करके आप सारी की रिस्पॉन्सिबिलिटी को पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं, कैंडिडेट प्रोफाइल के बारे में बताया है, मास्टर डिग्री बोला है, एम फार्मा या एमएससी के लोग ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, एक्सपीरियंस पाँच साल का, qualification M pharma MSc, job location होगी आपकी बेंगलुरु। अप्लाई आपको ऑनलाइन करना है, आखिरी तारीख होगी तीस अप्रैल। ऑनलाइन अप्लाई का जो लिंक होगा वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहां पर जाके आप इस जॉब के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो जो भी कैंडिडेट जिनके पास डिजायर्ड क्वालिफिकेशन हो वो इस जॉब के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद वो आपको शॉर्टलिस्ट करके बताएंगे कि आपका इंटरव्यू कब रखा गया है, तो आप उस पर्टिकुलर डेट पे चले जाइए और अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। जो नेक्स्ट जॉब निकली है वो निकली है एमनिल फार्मास्यूटिकल्स में। M pharma, MSc, B pharma के रिक्रूटमेंट हो रहे हैं। Quality assurance, quality control department के लोग इसके लिए जा सकते हैं और इंटरव्यू दे सकते हैं। मतलब क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट के लिए जॉब निकली है। First quality assurance department, QMS, control, change control, CAPA, deviation, incidence, lab, QA, OS, OT, risk assessment का नॉलेज आपको होना चाहिए। इन सभी से रिलेटेड मेरे चैनल पे वीडियो पहले से प्रेजेंट है, तो इन वीडियोस को देख के आप समझ सकते हैं कि कापा क्या होता है, डेविएशन क्या होता है, ओएस, ओटी क्या होती है। नेक्स्ट, वैलिडेशन से रिलेटेड नॉलेज होना चाहिए, method validation, qualification, equipment validation, facility. Quality control में आपको भी वही नॉलेज इन्होंने मांगा गया है, H P L C, G C, U V, F T I R का नॉलेज आपके पास होना चाहिए एज एनालिस्ट। एडिशनल इन्फॉर्मेशन दो से छः साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। उसके अलावा M pharma, B pharma, M S C के लोग इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन होगी गुजरात, मटोडा जो कि अहमदाबाद के पास में है। आखिरी तारीख है पच्चीस अप्रैल दो हज़ार बाईस।
जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो इस पर्टिकुलर मेल आईडी पे अपना रिज्यूमे सेंड कर सकते हैं, Neha dot Modi at the rate Amneal India dot com. तो बाकी वो फिर आपके रिज्यूमे के हिसाब से आपको शॉर्टलिस्ट करेंगे और आपको इंटरव्यू की तारीख बताएंगे कि आपका इंटरव्यू कब रखा गया है, तो उस डेट पर जाकर आप अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। जो नेक्स्ट जॉब निकली है वो निकली है हिट्रो ड्रग्स में, quality assurance department, M pharma, MSc, B pharma के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव क्यूए में जॉब है, एपीआई डिपार्टमेंट है, चार से सात साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। Qualification M, MSc, B pharma, M pharma के लोग अप्लाई कर सकते हैं। वर्क लोकेशन होगा आपका नाकापल्ली, नियर टू टूनी। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो इस पर्टिकुलर मेल आईडी पे अपना रिज्यूमे सेंड कर सकते हैं, Kiran dot S U at the rate Hetero drugs dot com. तो जो भी कैंडिडेट नाकापल्ली के आसपास हो और जो इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हो वो इस जॉब के लिए जा सकते हैं। आपके पास डिजायर्ड क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप इस पर्टिकुलर मेल आईडी पे, जो कि मैंने आपको बताया है, इस मेल आईडी पे अपना रिज्यूमे सेंड कर सकते हैं। उसके बाद वो कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट करेंगे और आपको फिर फर्दर जानकारी देंगे कि आपका इंटरव्यू कब रखा गया है, तो उस डेट पे जाके आपको आपका इंटरव्यू देना है और फिर वो बताएंगे कि आप सिलेक्ट होते हैं कि नहीं होते हैं।
तो आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और खुशखबरी ये है कि अब आपको हर जॉब की जानकारी, जी हां, फार्मा से रिलेटेड हर जॉब की जानकारी मिलेगी समय पे, जिससे कि आप समय पे इंटरव्यू दे सकें और जॉब ले सकें। सर क्वेश्चन ये उठ रहा होगा कि ये जानकारी कहां मिलेगी, तो ये जानकारी मिलेगी मेरे नए चैनल पे। चैनल का नाम है Karan Sir Pharma Classes। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के थ्रू मैं आपको समय-समय पे फार्मा इंडस्ट्री से रिलेटेड या फार्मा सेक्टर से रिलेटेड, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर हो या प्राइवेट सेक्टर हो, उससे रिलेटेड जानकारी मैं आपको समय-समय पे देता रहूंगा, जिससे कि कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी न्यूज जो कि जॉब से रिलेटेड है वो आपसे नहीं छूट पाएगी। तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और साथ ही साथ एक और इंफॉर्मेशन कि मैं आने वाला हूं लाइव, और समय-समय पे मैं लाइव आके आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं या जितने भी डाउट्स हैं उनको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा। क्वेश्चन ये भी उठ रहा होगा कि सर आप लाइव कहां आने वाले हो, तो मैं लाइव आऊंगा मेरे फेसबुक पेज पे। मेरा फेसबुक पेज का नाम है professor Karan Ajay Gupta. Facebook page का लिंक मैं नीचे शेयर कर रहा हूं, वहां पे जाके प्लीज मेरे पेज को फॉलो कीजिए और लाइक कीजिए, क्योंकि वहां पर मैं आने वाला हूं लाइव और आपकी सारी प्रॉब्लम्स को मैं वहां पर सॉर्ट आउट करूंगा। तो यही वो जानकारी थी जो मैं आपको बताना चाहता था। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं और यूं ही बने रहिए मेरे साथ।